Hello friends, knitting and crochet by Neenu में आपका वेलकम है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं एक पैटर्न जिसके लिए हम फंदे चाहिए पंद्रह के मल्टीपल। पंद्रह के मल्टीपल हमारा ये पैटर्न डलेगा, तो मैंने पंद्रह ही फंदे डाले हैं। आप किसी भी प्रोजेक्ट पे डाल रहे हो तो आपने फिफ्टीन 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 ऐसे ही फंदे डाल लेने हैं। तो हम शुरू करने जा रहे हैं पैटर्न की फर्स्ट रो। पैटर्न की फर्स्ट रो में हम फर्स्ट फंदे को स्टिच करेंगे। इसके बाद हम दो फंदे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागे को पीछे करेंगे। देखिए दो फंदे इधर हमारे उल्टे आएंगे और दो इधर आएंगे और सेंटर में हमारे रह जाएंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। मीन्स के दो फंदे उल्टे और ग्यारह पे हमारा ये पैटर्न सेंटर वाला बन के आएगा। दो फंदा उल्टों के बाद हमने यहाँ पे दो का एक करना है। दो का एक करने के बाद हम दो फंदे बुन लेंगे, एक दो। दो फंदे बुनने के बाद हम धागा अपनी तरफ करेंगे, जाली डालेंगे, एक फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी तरफ जाली डालेंगे और दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो। दो फंदे सीधे बुनने के बाद हम इस फंदे को ऐसे ट्विस्ट करेंगे और यहाँ पे दो का एक कर देंगे। दो का एक करने के बाद हम यहाँ पे एक और दो, दो फंदे हम सीधा बुनेंगे। लास्ट वाले ये फंदे दो फिर हमारे उल्टे आ जाएंगे, तो इनको हम उल्टा ही निट कर लेंगे। अभी आगे हम पैटर्न की सेकंड रो, पैटर्न पैटर्न की सेकंड रो रॉन्ग साइड सभी ही हम पूरी की पूरी सिलाई उल्टी बुन लेंगे। इस पैटर्न में सभी रो उल्टी उल्टी बुनेंगे, इसलिए हमारा पैटर्न बड़ा ही इजी बन जाएगा। अभी हम आगे पैटर्न की थर्ड रो, फिर फर्स्ट फंदे को स्टिच, धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, इसके बाद धागे को पीछे। अभी यहाँ पे फिर हम एक दो तीन चार पाँच और छः, छह फंदे सीधे निट करने के बाद यहाँ पे एक जाली डालेंगे। इस बार हम एक जाली डाल रहे हैं और एक दो फंदे सीधे बुनेंगे। दो फंदे सीधे बुनने के बाद हमने इस फंदे को ऐसे उल्टाएंगे और यहाँ पे फिर हम दो का एक कर देंगे। फिर ये फंदा हमने सीधा निट किया और लास्ट वाले दो फंदे फिर उल्टे। ये हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। पैटर्न की fourth row wrong side, pattern की फोर्थ रो रॉन्ग साइड पूरी की पूरी रो हमने उल्टी बना के कंप्लीट करके हम आ जाते पैटर्न की फिफ्थ रो पे। हम आगे पैटर्न के फिफ्थ रो, फर्स्ट फंदे को फिर स्टिच, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अभी हमने यहाँ पे एक और दो, दो फंदे सीधे बुनने के बाद हमने यहाँ पे ये फंदा और ये दोनों लेके दो का एक कर देना। दो का एक करने के बाद फिर यहाँ पे हमने एक और दो फंदे बुन लेने हैं। दो फंदे बुनने के बाद यहाँ पे हम जाली डालेंगे, इस फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर यहाँ पे जाली डालेंगे और इस फंदे को फिर सीधा बुनेंगे। और ये देखिए ये फंदा सीधा और इसको ऐसे उल्टा के फिर यहाँ पे दो का एक।
ये हमारे पैटर्न के फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब आ जाते हैं पैटर्न की सिक्स्थ रो। पैटर्न की सिक्स्थ रो फिर हमने पूरी की पूरी उल्टी निट कर लेनी है। पैटर्न की सेकंड मतलब कि सभी उल्टी रो उल्टी रह लेंगी। सेकंड रो, फिर उसके बाद फोर्थ रो, फिर उसके बाद हमारी ये सिक्स्थ रो। सिक्स्थ रो उल्टी डाल के आ जाते हैं हम अपनी पैटर्न की सेवन्थ रो पे। पैटर्न के सेवन्थ रो में फिर हमने फर्स्ट फंदे को स्टिच, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। अभी ये देखिए यहाँ पे हमारा एक फंदा सीधा आएगा। इसके बाद फिर हम ये दोनों का आगे से दो का एक कर देंगे। ये जो पहले दो का एक किया था उसके साथ वाला ही फंदा। इसके बाद फिर हम एक दो सीधे, यहाँ पे फिर हम जाली डालेंगे और फिर हमारे यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच और छह फंदे फिर सीधे, धागा अपनी तरफ, फिर दो फंदे उल्टे। बड़ा ही आसान सा पैटर्न है और पैटर्न के लुक बिल्कुल अलग सी आएगी। तो ये हमारी सेवन्थ रो। अभी हमारे पैटर्न की लास्ट रो एट्थ रो, जो कि हम पूरी उल्टी निट कर लेंगे। हमारा आठ रो का ये पैटर्न है, यही आठ रो हमने बार बार रिपीट करते जाएंगे तो ये हमारा पत्तियों वाला पैटर्न बनके कंप्लीट हो जाएगा। पैटर्न की लुक थोड़ी अलग सी आती है, है तो थोड़ा जाली वाला, पर फिर भी पैटर्न बड़ा ही अच्छा लगेगा। ऐसा लगता है जैसे पत्तियां निकल निकल के इसमें से आ रही हैं। तो ये हमारा पैटर्न कुछ ऐसा आएगा। तो ये हमारी एट रो कंप्लीट होने के बाद हमारा पैटर्न का एक हमारा पैटर्न ये कंप्लीट हो गया। ये देखिए ये पत्ती यहाँ पे पूरी बन गई। तो ये पत्ती जो यहाँ पे है, अभी फिर हमने फर्स्ट रो से स्टार्ट कर लेना, तो यहाँ से ये पत्ती भी हमारी कंप्लीट हो जाएगी। धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, यहाँ पे फिर हम दो का एक करेंगे। दो का एक किया, दो का एक करने के बाद हमने यहाँ पे एक और दो फंदे सीधे, दो फंदे सीधे, फिर जाली डालेंगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर जाली, फिर एक फंदा और दो फंदे सीधे, फिर यहाँ पे फिर इसको ऐसे उल्टा के दो का एक, जैसे हमने फर्स्ट रो डाली थी सेम ऐसे ही हमने फिर एक वन टू एट रो रिपीट करते चले जाना है। जब हम बार बार एक से आठ रो ऐसे ही रिपीट करते जाएंगे तो हमारे पैटर्न की लुक कुछ ऐसी आएगी। तो वो देखते हैं हमारे पैटर्न की लुक कैसी आएगी। इसको थोड़ा सा हम मैं आपको दूसरे वाला पैटर्न यही दिखाती हूँ। पैटर्न की फाइनल लुक पैटर्न बनने के बाद ऐसा लगेगा, ऐसे पूरी छोटी छोटी सी पत्तियां बनती जाएंगी तो ये पैटर्न की लुक कैसी आएगी। तो ऐसे ही आप इसको सीधा सीधा बनाते चले जाओगे। आप चाहो तो सिर्फ एक ही ऐसे डाल सकते हो, एक ही, जैसे आप लेडीज कार्डिगन बना रहे हो तो उसकी बटन पट्टी के साथ आप इसको एक ही चला सकते हो, एक एक साइड पे और एक एक साइड पे। फिर दूसरा आप ये एक बाजू के सेंटर में डाल लेना।
ठीक है, लेडीज़ कार्डिगन है तो बटनों के दोनों साइड पे ऐसे एक एक डाल लोगे और बाजू पे एक एक डाल लोगे और एक बैक साइड पे सेंटर पे। तो इससे ही आपके पैटर्न की लुक बिल्कुल अलग सी हो जाएगी और प्यारा लगेगा और आपको पैटर्न भी ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपका प्रोजेक्ट भी जल्दी कंप्लीट हो जाएगा क्योंकि इसमें हमने सभी उल्टी रो उल्टी डाली है। तो फिर बनाइए ये वाला पैटर्न और कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा। फिर मिलते हैं कल एक नई वीडियो के नए पैटर्न के साथ। तब तक ध्यान रखिए जी। Okay, bye bye, take care.